हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखो आप, ये क्वेश्चन आया हुआ है, इसको दो इक्वेशंस बना के हम सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन क्या है पहले पढ़ लेते हैं। टू पाइप रनिंग्स, दो पाइप चल रहे हैं एक साथ, can fill a tank, एक टैंक को भर देते हैं दो पाइप एक साथ चल करके। कितने समय में? ग्यारह, eleven raise to one by nine, यानी ग्यारह से एक बटा नौ मिनट में। If one pipe takes five minute, अगर एक पाइप पाँच मिनट लेता है मोर देन द अदर, दूसरे से, यानी एक पाइप जितना भी समय लेता है दूसरा उससे पाँच मिनट ज़्यादा लेता है। किसको? टैंक भरने को। Find the time in which, आपको वो समय निकालना है जिसमें ईच पाइप वुड फिल, दोनों पाइप मिल करके भर दें द टैंक सेपरेटली, अलग अलग। कहने का मतलब क्या है कि बोल रहे हैं दो पाइप एक साथ किसी टैंक को भरते हैं eleven raise to one by nine minute में, और उन दोनों में से एक पाइप दूसरे से पाँच मिनट ज़्यादा ले रहा है, और दोनों पाइप अलग अलग कितने टाइम में टैंक को भर देंगे ये आपको निकालना है। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है और सिंपल तरीके से ही हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम मान लेते हैं भाई दो पाइप हैं, एक ए मान लिया और एक बी है। अब हम मान लेते हैं कि भाई ए जो है वो टाइम लेता है, time taken is X minute. ठीक है, फिर इसी तरीके से हम बी का मान लेते हैं, ये का मान लिया, अब हम इसी तरीके से बी का मान लेते हैं। बी जो है वो टाइम लेता है वाई मिनट, कितना टाइम लेता है? वाई मिनट। अब दोनों का अगर हम एक एक मिनट का काम निकालें, A A's work for one minute, एक मिनट का, तो एक मिनट में कितना करेगा? वन बाई एक्स। ठीक है, और बी का सेम इसी तरीके से एक मिनट का निकालेंगे तो वन बाई वाई मिनट, और इन दोनों का मिला करके एक एक मिनट का काम करें। ठीक है, और उसका भी जो टोटल वर्क है eleven raise to one by nine, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड बाई नाइन आ जाएगा, और इसका वन बाई एक मिनट का निकालेंगे तो आपका आएगा one upon hundred upon nine. ठीक है, और नाइन ऊपर चला जाएगा इसको सॉल्व करेंगे तो, यानी one by X plus one by Y equal to nine upon hundred. अब इसे मैं अगर सॉल्व करूंगा तो ऊपर आ जाएगा आपका X plus Y upon X Y equal to nine upon hundred. LCM लेंगे ना एक्स वाई, तो एक्स से एक्स कटेगा, वाई बच जाएगा ऊपर, और प्लस वाई से वाई कटेगा, एक्स बच जाएगा। ये उल्टा लिख दिया मैंने, एक्स प्लस वाई। ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ तक सॉल्व होने के बाद इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा hundred X plus Y, bracket में कर देता हूँ, हंड्रेड उधर चला गया और ये इधर आ जाएगा नाइन एक्स वाई। ये आपकी इक्वेशन बन गई। अब क्या बोल रहा है, एक पाइप मान लो एक्स जो है वो ग्रेटर है वाई से, यानी एक्स ज़्यादा टाइम ले रहा है वाई से, तो एक्स में से वाई माइनस करेंगे तो कितना है, फाइव मिनट, फाइव मिनट का फर्क आ रहा है, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई, फाइव प्लस वाई।
ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, इस इक्वेशन में x की जगह फाइव प्लस वाई पुट कर देता हूँ। ठीक है, ये जो आपकी इक्वेशन आ गई तो पुट करते हैं, तो 100 x की जगह मैंने किया five plus y plus y equal to nine और x की जगह फिर वापस से five plus y into y, इस तरीके से मैंने पुट कर दिया। अब इसको सोल्व कर देंगे और सोल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे हो गया आपका 100 into five plus two y equal to five nine ज़ा forty five, forty five y plus nine y square. ठीक है, ऐसे इसको भी अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, five hundred plus two hundred y equal to forty five y plus nine y square. अब मैं नाइन वाई स्क्वायर को आगे लिख लेता हूँ एक बार, ठीक है, और फोर्टी फाइव वाई प्लस का ये हंड्रेड वाई है, इस साइड में आएगा तो माइनस का हो जाएगा टू हंड्रेड वाई। ठीक है, इधर टू हंड्रेड वाई प्लस का है, उस साइड में जाएगा माइनस का हो जाएगा, और फाइव हंड्रेड भी इधर माइनस का हो गया, इक्वल टू हो गया जीरो। अब इसको इक्वेशन बनाएंगे हम, nine y square minus one fifty five y और minus five hundred equal to zero. अब क्या करना है आपको, अब इस इक्वेशन को बस सॉल्व करना है, मिडल टर्म स्प्लिट करके सॉल्व कर दो या डिस्क्रिमिनेंट वाले मेथड से, जैसा भी आपको अच्छा लगे। तो nine y square minus one eighty y plus twenty five y minus five hundred equal to zero. अब आप सोचोगे ये कैसे हुआ, अगर आपको मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं आता तो मेरा यूट्यूब पे वीडियो है दूसरा मिडिल टर्म स्प्लिट का, वो देख लो, तब आपको ये समझ में आएगा क्या हो रहा है। और अगर मिडिल टर्म स्प्लिट आता है तो आपको समझ में आ ही गया होगा, मैंने इस टर्म को स्प्लिट किया है दो में, ठीक है, ताकि इन दोनों की मल्टीप्लाई के इक्वल आए। अब इसको सॉल्व कर देंगे, मैं यहाँ से आपका नाइन वाई कॉमन ले रहा हूँ तो आपका बचेगा वाई माइनस ट्वेंटी, और इधर से मैं ट्वेंटी फाइव कॉमन ले रहा हूँ तो इधर भी आपका बच गया वाई माइनस ट्वेंटी। तो एक वैल्यू आ गई वाई माइनस ट्वेंटी और दूसरी आ गई आपकी nine y plus twenty five equal to zero. तो ये तो हो गई वाई की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी आ गई, और इधर वाई की वैल्यू है minus twenty five by nine. तो नेगेटिव वैल्यू तो हम लेते नहीं है, कंसीडर नहीं करते हैं। तो वाई की वैल्यू जो है ट्वेंटी, यानी आपका जो बी वाला टैंक है वो कितना वैल्यू है उसकी ट्वेंटी, यानी वो ट्वेंटी मिनट में भर देगा। और पहले वाला नल जो ए, ए वाला नल है वो उसकी वैल्यू क्या थी, देखो हमारी इक्वेशन आई थी x is equal to five plus one, x is equal to five plus y, और वाई की हमने ट्वेंटी निकाल दी, तो एक्स कितने मिनट में भर रहा है ट्वेंटी फाइव मिनट में, एक्स ट्वेंटी फाइव मिनट में, और वाई कितने मिनट में भर रहा है ट्वेंटी मिनट में, यानी पहले वाला आपका ट्वेंटी फाइव मिनट में और दूसरे वाला ट्वेंटी मिनट में भर रहा है। तो आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया हो। अगर क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले इसी तरह की वीडियो में।